जनाब आज जो पार्लिमेंट में ट्रिपल तलाख का बिल फिर से एक मरदावा प्रेजन्ट होकर पास हुआ है तो उसके तालोग से आपके क्या तासुरात है उस बिल के तालोग से जो अपोजिशन पार्टी जो एक रवाया रहा है जो उसके तालोग से उनका स्टैंड रहा है तो उसके तालोग से आपका क्या तासुरात है आज इंडियन पार्लिमेंट का फिर से एक ब्लैक डे है मुस्लिम विमेंस राइट प्रोटेक्शन ओन मैरेज बिल टूथोजन एटीन जो बीजेपी अपने डिक्टेटर्शिप के जरीए से अपने अहंकार के जरीए से और मुस्लिम महीलाओं के कॉंस्टिटूशनल राइट्स को छीनते हुए जबरदस्ती से नंबर्स की बुनियाद पर अनकॉंस्टिटूशनली पास करवाया इसके लिए आज इंडियन पर्लिमेंट का ब्लैक डे है आपने एक बात पूछी के उससे पहले मैं ये बताना चाहता हूँ के बीजेपी आज के दिन पूरे देश के सामें बैडली एक्सपोज हुई है वो इसलिए के 0.1% महिलाओं के इंटरस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए जो महिलाएं जिनका कंटेंशन कोर्ट्स में अलग-अलग वजुवात की बुनियाद पर है उसके लिए 99.99% महिलाओं के इंटरस्ट को सप्रस किया गया आज बीजेपी पुरा खुल कर आ गई और दूसरा बीजेपी का हिडन एजेंडा भी साम में आ गया बीजेपी ये चाहती है कि मुस्लिम औरतें रोट पर आएं और मुस्लिम मर्द हजराद जेलों में जाएं इसे इस बिल में सिविल नेचर को क्रिमिनलाइज करकर बीजेपी खुल कर ये बता रही है कि हम मुस्लिम दुश्मन हैं और तीसरा एजेंडा भी बीजेपी और एंडिये का साम में आ गया कि ट्रिबल तलाग बिल के जरीए से कॉंस्टिटूशनल छेट पैदा करकर यूनिफॉर्म सिविल कोट के तरफ हिंदु तुआ के तरफ हमारा देश आके बढ़ रहा है तो आज फिर आपने ये सवाल किया कि अपोजिशन का क्या रोल रहा यगीनन लास्ट टाइम जो अपोजिशन ने डिफरेंट डिफरेंट स्टैंड लिया था मगर आज पूरे एंटार अपोजिशन इंक्लूडिंग कॉंग्रेज यूपिये पूरों ने एक सुर में बिल का अपोस्ट किया और डिमैंड किया कि इस बिल को जोइंट सेलेक कमिटी को रिफर किया जाए इसकी वज़े मैं समझता हूँ कि एक लेडी बिहार की एंपी आज दो बज़े से साथ बज़े तक हमने हसरत भरी निगाओं से पूरे पारलिमेंट की कारवाई को देखते रहे और ये सोचते रहे कि हमारी सेकुलर जमाते क्या कर रही है क्या स्टैंड लेगी मगर फिर भी आज सेकुलर पार्टीस ने बहतरीन स्टैंड लिया इस्पेशली बिहार की एंपी रंजन नाम की एक लेडी है उन्होंने खुरान शरीफ को ये कहा कि प्रावड मुमेंट है मेरे लिए खुरान शरीफ और सूरे नसा सूरे बखरा की आयतों को कोट कर कर कहा कि ये ट्रिबल तलाख का कानून आज से चोदा सो साल पहले बन चुका है तो मैं अपोजिशन को अप्रीशियेट करते हुए उनसे उम्मीद करता हूँ कि यही स्टैंड करते हुए राज्य सभा अपर हौज में लेकर जाएंगे तो क्या आपको लगता है कहीं ना कहीं जो परसनल लाव वोड ने जो पिछली मरतबा जैसे बिल पास हुआ उसके बाद परसनल लाव वोड ने एक मुहीम छेड़ी और जा करके तमाम अपोजिशन पार्टी और एक बात के उपर मैं और एक जिकर यह करना चाहूंगा कि बीजेपी को सिर्फ 245 वोड मिले हैं जिसका मतलब के उनके खुद के अलाईज ने भी उनका साथ नहीं दिया है तो क्या आपको लगता है कि परसनल लाव वोड की जो अलग अलग पार्टी की कौंसलिंग की गई उसका कुछ असर जैसे कि बिलवर गाय में भी जो है यहां के एमपी को भी मिल करके उनकी भी जो है उस तालग से कौंसलिंग की गई थी तो क्या इसका कुछ असर कुछ इंपेक्ट आपको नजर आया है इसमें हंडर्ड परसेंट हंडर्ड परसेंट मुस्लिम परसला बोड मेल आइंड विमन्स विंग की अंतक को शिशों का यह नतीजा है कि आज सेकुलर पार्टीस ने यह स्टैंड लिया और बिल खुसूस मैं सलाम करना चाहता हूँ हमारी खियादत खायद मुहतरम बैरिस्टर असौदीन अवेसी सहाब की खायदाना सलाहियतों पर जिनकी अंतक महनतें पार्लिमेंट के अंदर भी और बाहर भी कल उनकी बैटी की शादी है बावजूद उसके उनके एक मिले के बच्चे का इंतकाल हो गया बावजूद उसके आज सारा दिन बैरिस्टर असौदीन अवेसी सहाब इस बिल क्या पोजिशन में लड़ते रहे इस्पेशली मुस्लिम परसलाबोट के तमाम खायदीन जो एक एक एमपी से जाकर मिलकर पूरे एक सो बीस एमपी से मिलकर उन्होंने उनको कन्वेंस किया और बताया के ट्रिबल तलाख क्या है इसकी खानूनी हाकिकत क्या है इसके लिए लॉस क्या बनाए गये है और बताय तो कुछ ना कुछ प्राविजन रखना चाहिए ना वो प्राविजन ट्रिबल तलाख है तो इसका असर आज लोग सबा में देखने में मिला पूरी आपोजिशन पार्टी एक सुर में इस बिल का पोस्ट कर रही थी इसका क्रेडिट अगर किसी को जाता है तो सिर्फ और सि लाबोट के मेल और उमेंड मिंक को और बैरिस्टर सोदीन अवेसी साहब को हमने जो मुलाखाद मली करजुन खरकेस साहब से की उनको भी कन्वेंस किया और अल्रेडी उन्हों ने यह स्टैंड लिया था कि इस बिल का पोस्ट इस मरतबा किया जाएंगा उसी तरीके से उन् पिये के जितने अलाई हैं तमाम लोगों ने बिल का पोस्ट स्टैंड लिया बस फर्क इतना मुझे आज के पूरे डिबेट में ऐसा महसूस हो रहा था कि पहली मरतबा चब भी लाया था तबी सेकुलर पार्टी यह स्टैंड लेती तो मरहूम अस्रार उल्हक साहब बेचे इत्मिनान के साथ खायद मुहतरम मरहूम इस्रार उल्हक साहब इस दुनिया से इत्मिनान के साथ रहलत वर्माते मगर जो भी हुआ देर आए दुरुस्त आए अब यह उम्मीद है कि यह स्टैंड को कैरी फारोड करते हुए अपर हाउस में भी यह स्टैंड रखेंगे अनम्पॉइमेंट का है हमारा मसला ऐसे कई मसाइल है जब हम यह कहते हैं कि सचर कमिटी के इंप्लिमेंटेशन को रेक्मेंडेशन को इंप्लिमेंट किया जाए तब यह फिर्खा परस बीजेपी यह कहती है कि मुस्लिम मैनॉर्टी अपीजमेंट हो रहा है जब रंगलाज मिस्रा कमिशन गुंटू कमिशन की बात रेक्मेंडेशन को इंप्लिमेंट करने का मुतारबा होता है तब यह कहती है कि मैनॉर्टी अपीजमेंट है आज वो खवातीन आज की सेकुलर जमाते सेकुलर पार्टी का स्टैंड की एक वज़े यह भी है कि देश की लाखों की त को बरदाश कर सकते हैं हम बेरोजगारी को बरदाश कर सकते हैं कच्छों घरों में किराय के घरों में रहने को बरदाश कर सकते हैं हम हर चीज़ को बरदाश कर सकते हैं मगर सरीयत मुहमदी ﷺ में रत्ती वराबर की मुदाखिलत को बरदाश नहीं कर सकते ये पैगाम हमारी इजददार माओं और बहनों ने लाखों की तेदाद में रोडों पर आकर देश को दिया उसकी भी एक वज़े ये बनी कि आज अपोजिशन पार्टी इस ने बिल का भरपूर तरीके से अपोस किया और डिमेंड किया कि इसे जॉइंट सेलेक्ट कमीटी को रफर किया जाए अभी जो हालात लोकसवा के नजर आये हैं कि बीजेपी सिर्फ अपने बल्बोते पर अपनी तेदाद के बल्बोते पर इस बिल को पुश करने में कामियाब हुई है जबके राजस्वा में देखा जाये तो सिचुशन अलग है वहाँ पर वीजेपी को भी मेज़ोरिटी नहीं है और इवें एंडिया को भी मेज़ोरिटी नहीं है तो उन हालात में आपका क्या दाज़िजिया है कि वहाँ क्या हो सकता है और वहाँ पर अपोजिशन पार्टी को आपके ऑपिनियन में क्या स्टैंड लेना चाहिए और वहाँ का रिजल्ट क्या आ सकता है आज जो अपोजिशन पार्टीज ने स्टैंड लिया इस से पहले कि जो जब लास्ट टाइम बिल आया था राज्यसबा में उस वक्त भी अपोजिशन पार्टीज और यूपिय यूपिय कॉंग्रेस के आलाई ने बिल का अपोज स्टैंड लिया था अब पूरी उम्मिद है क बहुत स्ट्रोंग तरीखे से अपोजिशन पार्टीज राज्यसबा में स्टैंड लेंगी चूंके आज मुस्लिम परसलाबोट की महनतों से पूरे अपोजिशन सेकुलर बेस पार्टीज और सेकुलर लीडर्स को ये बात मालूम हो चुकी है कि ये बी जे बी का हिडन एज लाख एक बहुत बड़ा गुना है जिसके उपर खानून वराने से इसमें चेंजस नहीं आएंगे इसे सुसाइटी को रिफॉर्म करना होंगा रेप के उपर खानून है क्या हमरे मुल्क में रेप रुक गए बी जे पी अगर माइनोरिटीस या फिर बैकवर्ट कमिनिटीस में से ज्यादा इंटरस्टेड है उनके इंटरस्ट को प्रोटेक्ट करना चाथी है तो मॉब लिंचिंग पर खानून क्यों नहीं बनता है आज गाये के नाम पर इंसानों का खुन बाया जा रहा है एक इंसान को मारना पुरी इंसानियत को मारने के बराबर है देश में गाये के नाम पर इंसानियत को मारा जा रहा है उसके खानून बनाने की कोई बात नहीं करते मगर जो इशू नहीं है नौन इस्यू को रियल इस्यू बनाकर बीजेपी और इंडिये सरकार ये चाहती है कि रियल इस्यूस को माइन डैवाट कर दिया जाए तो मेरी फिर से मैं हमारी खियादत और मुस्लिम परसला बोट को जजबे को सलाम करते हुए मैं पूरे सेकुलर जमातें इंक्लूडिंग कॉंग्रेस के स्टैंड को अप्रिशियेट करते हुए उम्मीद करता हूँ कि ये स्टैंड राज्य सभा में भी होंगा और सोशल रिफॉर्म लाने के लिए मुस्लिम परसला बोट काम कर रहा है और इंशालला उतला हम भी काम कर रहे हैं और वो काम को आगे जारी रखेंगे